नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे आप ETFs में इन्वेस्ट कर सकते हैं dhan app से। तो सबसे पहले आप धन में अपना लॉगिन कर लेंगे, उसके बाद आप यहाँ पे होम में क्लिक करेंगे तो आपको ये इंटरफेस यहाँ पे दिखेगा। तो यहाँ पे ETFs का ऑप्शन दिख रहा है आपको, जो यहाँ पे equity, ETFs, future option, currency, commodities. तो यहाँ पे एक ऑप्शन है हमारा ETFs, तो इसमें हमने क्लिक करना है। जैसे ही हम इसमें क्लिक करते हैं तो हमको बहुत सारे ETFs यहाँ पे दिखते हैं, जैसे इंडेक्स ETFs, bond और debt ETFs, gold ETFs, global ETFs, मतलब जो ग्लोबली इन्वेस्ट करते हैं इंडिया को छोड़ के और भी कंट्रीज़ के शेयर्स में यहाँ पे ग्लोबली इन्वेस्ट करते हैं, और यहाँ पे अदर्स। तो सबसे पहले हम जैसे यहाँ पे इंडेक्स ETFs को देख लेते हैं जो इंडेक्स में इन्वेस्ट करते हैं, पर्टिकुलर किसी एक इंडेक्स में इन्वेस्ट करते हैं, या तो बैंकिंग इंडेक्स, निफ्टी फिफ्टी, इंफॉर्मेशन मतलब IT sector, mid cap index, कोई भी इंडेक्स। वैसे ही जैसे हम यहाँ पे देख लेते हैं कोटक IT ETF, इसमें हम जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे तो उसका चार्ट दिख जाएगा। आप चार्ट देख सकते हैं, six month, one year, five year, maximum जितना चार्ट आपको देखना है वो देख सकते हैं। और नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप यहाँ पे हिस्टोरिकल परफॉर्मेंस दिख जाएगी। वो लास्ट वन ईयर का हाई इसका फोर्टी सिक्स रुपीज़ और वन ईयर का लो है ट्वेंटी सिक्स रुपीज़। वहीं हम अगर यहाँ पे शॉर्ट टर्म रिटर्न्स और लॉन्ग टर्म रिटर्न्स देखेंगे तो वन हम यहाँ पे सिक्स मंथ में देखें तो यहाँ पे six point seven percent down है, नाइन मंथ में फिफ्टीन परसेंट डाउन है। वहीं वन ईयर में एटीन परसेंट की गिरावट यहाँ पे देखने को मिल रही है और टू ईयर में sixteen point nine six percent की यहाँ पे बढ़त हमको देखने को मिल रही है। वहीं हम दूसरा ई टी एफ से यहाँ ई टी एफ यहाँ पे देख लेते हैं, जैसे Nifty sorry Axis Nifty E T F है, इसमें हम क्लिक करेंगे, नीचे आप यहाँ पे इसकी प्राइस देख सकते हैं वन नाइन्टी टू की यहाँ पे एन ए वी चल रही है, नेट एसेट वैल्यू। वहीं आप नीचे यहाँ पे देखेंगे तो वन ईयर के रिटर्न्स हैं यहाँ पे zero point one almost flat, two year के रिटर्न्स है fifty one percent, three years के फिफ्टी फाइव, फोर ईयर्स के एटी और फाइव ईयर्स के एट्टी फोर परसेंट के रिटर्न्स यहाँ पे हैं। और आपको इन्वेस्ट करना है तो आपको सिंपली यहाँ पे बाई पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपने आप क्वांटिटी डाल देंगे, जितनी भी क्वांटिटी आपको यहाँ पे डालनी है, ट्वेंटी क्वांटिटी, जितना भी क्या क्वांटिटीज़ आप बाई करना चाहते हैं। यहाँ पे आप investing में क्लिक कर लेंगे, अपनी क्वांटिटी डाल के बाई में क्लिक करके आसानी से dhan app से ETFs buy कर सकते हैं। अगर आपका धन, dhan app में अकाउंट ओपन नहीं है तो इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से आप आसानी से अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें। मिलते हैं अगली ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Thanks for watching.